जै चिनेंद्र, जै गुरुदेव, आजवे ख़श्मे स्वागत है सभी का। गुरुदेव का सानिध्य प्राप्त करके मन इतना गदगद हो गया, जिनको शब्दों में बयान करना असंभव साही लगता है। शब्द नहीं मिलते ये बयान करने के लिए कि हाँ हमें क्या महसूस हुआ क्योंकि जो एक बार गुरुदेव की शरन में चला जाएगा वो बार बार जाएगा। यूँकि जब हमारे मन की विक्रितियां इतनी उफान पर होती हैं और ऐसे में गुरुदेव का सानिध्य मिल जाए, उनके दर्शन हो जाएं तो ये सारी विक्रितियां अपने आप ही समाप्त हो जाती हैं। पंजाब के जालंदर शहर में जब दर्शन करने का आवसर प्राप्त हुआ, सानिध्य प्राप्त हुआ तो ये जिग्या साइं समाप्त करने का भी आवसर मिला और ऐसे में मन में बार बार एक सवाल उठ रहा था कि सिमिलर नंबर्स हमें क्यों दिखते हैं, इनका क्या परि 12-12 हो गया, 12-21 हो गया, 3-3 हो गया, 4-44 हो गया, 555 हो गया, ये नंबर आखिर दिखते क्यों हैं, तो जैसे ही मौका मिला, गुरुदेव परवचन कर रहे थे और हमें बहुत चीज़े समझा रहे थे, उसी अवसर का फाइदा हमने ले लिया, कहते हैं ना कि कुछ अच्छा पाने के लिए मौके का फाइदा जरूर उठा लेना चाहिए, तो यहीं हमने भी किया, मैंने भी किया, और लगते हाथ ये सवाल गुरुजी से आखिर पुझ ही लिया, और गुरुजी ने बड़े सोम्य भाव से, बड़े प्रेम भाव से, उस सवाल का, मेरी जिग्यासा का इस तरहां से जवाब दिया, कि मन को एक शान्ती प्राप्त हुई, और वाकि में लगा कि हाँ, जीवन में कुछ अच्छा हो रहा है, गुरुदेव के आने से कुछ अच्छा हो रहा है, गुरुदेव एक ग्यासा है, बारा बारा और बारा एक्टिस और तीन तीन बहुत ब सब्सक्राइब जब कोई भी नंबर आपको रिखता है बारा बारा दो दो तीम बचके तीन दिने चार बचके चार निए चार बचके चुर्मालिस दिने तो समझना के अब हमारा यह जो शरीव की उर्जा है प्रकुती उर्जा से अलाइन होगा है तीरे दीरे हम नेचर से जुटे जाने हैं जब भी आप कोई सिमिलर नंबर से कनेक्ट होते हो अचानक गड़ी देखे हो गया टाइम है इन तेतिस अगले दिन गड़ी देखा चार कर देखा 5 पंड़ याने या तो देविक शक्ति या गुरुव शक्ति या ब्रह्मान ये शक्ति आप से जा रहे हो, उसका आर्प है कि आप निचरल से शूपर निचरल होते जा रहे हो और शूपर निचरल से एक दिफ सूपर कोर्स हो गए तो कल्यादा कप्या नहीं जो होता है और रखुल करें कि सब का मंदल कालें यही कातना पप्षे हुए झाल झाल